हे माता जी,
हाँ बेटा बोलिए।
मेरे काम में क्यों बाधा आ रही है जी?
बाधा एक ही काम में नहीं आ रही, सारे कार्य में बाधा आ रही है आपके।
हाँ।
जिस क्षेत्र में आप जाते हैं सफलता तो प्राप्त हो रही, लेकिन उसमें विलंबता हो जाती है,
हाँ, ऐसा ही बात है।
लेट होता है। लेकिन जीवन में जो कुछ आपने प्राप्त करना चाहा, जो आपके जीवन के लिए हितकारी था, उसमें आपको सफलता प्राप्त नहीं हुई।
हाँ।
और अपने जीवन में जब से आपने होश संभाला है ना, तब से आप धोखे का शिकार होते चले जा रहे हैं।
हाँ जी।
हृदय से आप मानते हैं, तन मन धन सबसे आप सहयोग करके और अपने व्यक्ति को प्रसन्न रखना चाहते हो।
हाँ।
आपके जीवन में आपको ये रहा है कि मेरा तन भी चला जाए, धन भी चला जाए, लेकिन मेरा व्यवहार खत्म नहीं होना चाहिए, मेरी मित्रता बनी रहनी चाहिए। ये स्वभाव रहा है आपका, लेकिन उसी में दगा हुआ है।
हाँ।
दगा समझते हैं?
हाँ जी।
तो उसी में धोखा हुआ है आपको, हुआ कि नहीं?
हाँ।
और बार बार क्रोध का शिकार बनते हैं आप, टेंशन आता है आपको, क्योंकि सटीक निर्णय लेने में आपका मन अभी भी सक्षम नहीं है।
हाँ। हाँ।
आपके जीवन में क्या सूटेबल है, क्या अच्छा होगा, क्या नहीं हो रहा है, ये इसमें आप निर्णय लेने में सक्षम नहीं हो पा रहे हैं।
हाँ जी।
आपके भाग्य में परिवर्तन ही नहीं हो रहा है, अधिक संघर्ष के बाद भी परिवर्तन नहीं हो रहा।
हाँ।
आप प्रश्न करें, मन आपका विचलित रहता है।
हाँ।
जिस जिस कार्य में सफलता प्राप्त होनी, वहां आप अब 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 की कंडीशन में जहां आपको सफलता मिलनी है वहां आप दिमाग नहीं लड़ा रहे,
क्यों ऐसा हो रहा है? हाँ। हाँ।
और जहां सफलता नहीं मिलनी है वहां आप तन मन से आ, कार्य में रत हो जाते हैं, भिड़ जाते हैं और फिर भी असफलता को ही प्राप्त कर रहे हैं।
हाँ, ये
जब सफलता प्राप्ति के योग बनते हैं तभी ईश्वर से हमारा संबंध जुड़ता है बेटे। और ईश्वर को, हाँ, ईश्वर को पहचानने के लिए ईश्वर कहाँ रहते हैं आपने देखा?
हाँ, सही बात।
नहीं देखा।
हम्म, नहीं।
देखा? ईश्वर कहाँ रहते हैं, परमात्मा कहाँ रहते हैं, माता रानी कहाँ रहती हैं, ये देखा इनका मूल स्थान?
अपने हृदय में।
हृदय में निवास करते हैं। तो हृदय में आपके भी निवास करते हैं, हमारे भी निवास करते हैं, संसार में जितने प्राणी सबके हृदय में निवास करते हैं। लेकिन अब हम उनको जब आपके हृदय में निवास करते हैं तो फिर कष्ट क्यों?
अब यही तो समझ में नहीं आ रहा।
हाँ, इसलिए वो अभी जागृत अवस्था में नहीं है और उनकी पूर्ण कृपा अपन को प्राप्त कैसे हो, ये मूल जानकारी। और परमात्मा का हम अंश हैं, है ना, जैसे हम ईश्वर का अंश हैं, उस अविनाशी, उस पार ब्रह्म परमेश्वर के अविनाशी शक्तिमान सारे देवताओं जो है ना, वो श्रीमान है।
हाँ। हाँ।
श्रीमान के भी जो है देव वो शक्तिमान है, वे शक्तिमान भगवान शिव हैं।
हाँ।
और उनको जब हम जागृत अवस्था में प्राप्त करेंगे तब वे बोल बता के हमको सजेस्ट करते हैं, मार्गदर्शन करते हैं कि बेटा तू इस क्षेत्र में तुझे लाभ है, इस क्षेत्र में तुझे हानि है।
हाँ।
संतों के हृदय में जागृत अवस्था में रहते हैं और आपके भी हृदय में है, लेकिन अभी सूक्ष्म सुषुम अवस्था में है।
हाँ। हम्म हम्म।
तो जो नाड़ियां होती है ना अपने अंदर, इंगला पिंगला सुषुम्ना, तो ये तीनों जब जागृत अवस्था में आती हैं, जब अपन जैसे मनुष्य मनुष्य एक दूसरे को देख रहा है, बोल रहा है ना, इसी प्रकार साधना के क्षेत्र में पारंगत होने के बाद में मनुष्य उनके साथ में देखता है, बोलता है, और वो शक्ति जीती जागृत अवस्था में साथ में चलती है, और वो होती है संत।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म।
संत के साथ प्रत्येक पल वो जागृत अवस्था में रहते हैं और उनको मार्गदर्शन देते हैं कि तुझे मैं इस भक्त से, इस मनुष्य से जुड़वाऊंगा जिसका जीवन अंधकार में है, और उसके जीवन को प्रकाश में लाने की जिम्मेदारी आपको सौंपता हूँ, क्योंकि वो मुझे भजता है, वो मुझे जानता है, लेकिन मेरी पूर्ण कृपा कैसे प्राप्त करेगा ये उसे नहीं मालूम है।
हम्म। हाँ।
तो उसे आप मार्गदर्शन करो और उसके जीवन में प्रकाश लाओ, मैं लाऊंगा, माध्यम आप बनोगे।
हम्म।
इसीलिए हमारे जीवन में शुभ प्रकाश लाने के लिए और जीवन को शुभ उच्च शिखर में प्राप्त करने के लिए संतों की आवश्यकता होती है, सिद्ध महापुरुषों की आवश्यकता होती है।
हाँ।
आपके जीवन में बहुत संघर्ष आपने किया है और कुछ प्राप्त भी किया है, लेकिन अभी की कंडीशन आपकी बहुत अच्छी नहीं है। कुछ बहुत कुछ प्राप्त करना चाहते हैं और उसमें ब्रेक लग रहा है, तीसरा व्यक्ति इंटरफेयर करके और आपके भाग्य को दुर्भाग्य में परिवर्तित कर देता है।
हाँ।
तो इसीलिए माँ भगवती, माँ पार्वती जी का जो दिव्य स्वरूप है उमा भवानी, उमा भवानी की ही कृपा प्राप्त होगी तब संतों का सानिध्य प्राप्त होगा, और संतों का सानिध्य प्राप्त करके फिर दीक्षा के माध्यम से फिर अपनी अम्बा भवानी की ही पूर्ण कृपा प्राप्त करो, बाबा भोलेनाथ की ही भी पूर्ण कृपा प्राप्त करो।
हाँ। हाँ।
ठीक है बेटे,
हाँ ठीक है ना माता जी, तो आगे क्या करना है?
अब आगे ऐसा है कि मैया जी की कृपा जब होगी तब आप सिवनी पहुंच जाएंगे और फिर कृपा ही कृपा प्राप्त होगी।
हाँ हाँ।